और हैं यह देखें फ्रेंट्स आज हम यह जो वटरफ्लाइ बनाएं इसके माध्यम से यह जो बटफ्लाइ बना है इसके माध्यम से यह सरकल बनाएंगे तो यहां पर देखिए हमने एक दो तीन चार पांच यह पांच सरकल बना लिए हैं अब यहां पर देखिए एक बटरफ्लाई है इसको हम सरकल कैसे बनाएंगे यह चीज हम इसमें बनाएंगे यह देखिए यह बटरफलाई को हम उल्टा करेंगे और उल्टे साइट से यहाँ पर देखिए इसी में पहले धागे को फसाना है नॉट लगा लेंगे फिर इसके बाद यहाँ पर देखिए एक दो तीन यहाँ पर देखिए फिर समने तीन चेन बना लिया फिर इसके बाद देखिए तीन चेन बनाने के बाद यह वाला जो कलर से बनाए है इसी में थोए से धोने से धागे को कुरोशे में पbons आएंगे फिर यहाँ पे बनाएंगे एक सिंगल कुरोशे अ पिर इसके बार एक आरीवे यहाँ पर दिखिए की तेनी बनाने कि बार न बहुति combine दूर के लेना अज़र्स यहां पर देखिए हमने थोगई से ही दूर पे यह सिंगल कुरूशिय बनाया फिर इसके बाद देखिए यहां पर ले लेंगे एक दो हो गया फिर इसके बाद देखिए एक अब लास्ट में देखिए तीन चेन बनाने के बाद अब यहां पर फर्स्ट में जो तीन चेन बनाये थे इसे की बीच में बनाना है एक सिलिपे श्टीछ यह देखिए है फिर इसके बाद एक दो तीन चेन बनाएंगे फ्रेंट्स और यहां यह वाला जो तीन चेन बनाने हैं इसे की बीच में बनाएंगे डबल क्रोशिया यह देखिए दो डबल क्रोशिया हो गया कि तीन कि चार कि पाँच छे यह देखिए हैं समने यहां पर यह जो तीन तीन चैन बनाए हैं इसमें छेख डबल क्रोशिया बनाना है यह देखिए 1 2 3 4 5 6 6 डबल क्रोशिया बनाने के बाद समस्त अब इसके बाद देखिए तबें हां पर जो साइड फर स्वेड तीन चैन है इसमें बनाएंगे 6 डबल ك्रोशिया था आणे आज से पूरे में बना कर लेना हैं यह दिखे फ्रेंट्स यह पूरे में बनकर रेडि हो गया है यह बनाने के बार इस ric Ai celle टीन जो बनाए हैं इसके बीच में मैं गे एक सिलिप इचशी तिस पूरा बंध узнаby अथ के बाद एक दो थी एज बन आτο अब यहां पर दिखें दूसरे वालेदग रहा है यहां पर य 서क देंगे दूसरे वालेदगे बनाएंगे यंग दबल क्रोशिया फिर वापस से क्या करना है अब दूसरे वाले चैन में देखिए पिर इसके बाद उसके बगल वाले चैन में यहां पर दिखे प्रेंस हवाय कहने का मतलब है एक एक चैन में एक दबल क्रोशिया हम बना रहे हैं के अब ऐसा का आते हिए ऐसे है कि शेखिए एक ट्रूसर तरफ करना है एक कि यहां डाने है में इक रहे हर ना कर लेना है यह देखिए फ्रेंस दो पर दो कंप्रीन भी आइज लेना हो गया एप इसके बार देखिए क्या करना है अब इह यह देखिए जॉइन कर दिया इसको फिर इसके बाद देखिए एक दो तीन चैन तीन चैन बनाने के बाद फ्रेंश देखिए अब जहां पर यह तीन चैन बनाए है इसी के बीच में बनाएंगे एक डबल क्रोशिया अब यह देखिए फ्रेंश क्या क्या है एक चैन में दो डबल क्रोशिया बना लिया अब फिर इसके बाद दूसरे वाले चैन में ये दिक्यों दूसरे वाले चेहंगे बहुंअ चैन में वी दो डबल क्रोशिय हैं एसी ही अब हमें पूरे चैन में कि दो डबल क्रोशिय बनाना है एक चैन में दो डवल कोशिया यह देखिए यह देखिए यह राउंड भी कम्प्रीट हो गया अब इसके बाद देखिए क्या करना है यहां पर फर्स्ट में तीन चैन बना है बस इसी के बीच में एक स्लिप स्टिज बना लेना है जॉंड हो गया पिर इसके बाद देखिए यहांपर क्या करना है दागे को थोगा सार्आ बगाक करेंगे और यह कि बाद बनाएंगे फ्रेंस पॉर्फिस टिच अब फॉर्फिस इसी में पहले बना लेंगे देखिए एक राउंड दो राउंड यह 2 राउंड हो गया यहां प दो राउंड यह देखें दूसरा वाला पॉफी स्टीज भी बनकर रेडी हो गया तक उसके बगल वाले चैन में बनाएंगे एक राउंड दो राउंड यह देखें ऐसे ही पूरे में पॉफी स्टीज बनाकर रेडी करना है यह देखें फ्रेंड्स यह राउंड भी कंप्लीट हो गया अब लास्ट में क्या करना है देखें यह वाला यह वाला पॉफी स्टीज और यह वाला पॉफी स्टीज के बीच में बनाएंगे एक स्लिप स्टीज यह देखें चोइन हो गया यह फिर इसके बाद धागे को कट कर देना है ओ भी did die locks है कि यह कंप्लीट हो गया कर लीजा तो डिरेखें करने के लिए ऑर इसकी बाद ध्यार देना है यहां पर दिखिए यह वाला जो अकार है इसका यहां का पीछे साइड का और यह वाला यह दोनों एक जैसे यहां पर तो ऐसे ही आना चाहिए तो यहां पर दिखिए हम यहां से करेंगे ज्वाइं तो पहले पकड़ेंगे दोनों को यहां से दिखिए और यहां से नौन्ट लगा लेंगे तुरिस के बाद दिखे इसको छोग नेगी इस भाग को और यहां से करेंगे जोएं यह दिखे एक-सिंगल क्रोशे बनाना है फ्रेंग्स पूरे चैन में एक-ईक संगल क्रोशे बनाना है यह दिखे यह देखे फ्रेंट्स यहां पर हमने एक एक चैन में एक एक सिंगल क्रोशिया पुरा टोटल 14 सिंगल क्रोशिया बना लिए हैं यह देखे यहां पर एक दो तीन चार पार छे साथ आट नो दस ज्यारव फारव तेरर चाउदर यहां पर देखे दोनों को एक साथ जो किये हैं इसको पकल कर गिनेंगे एक दो तीन चार पार छे साथ आट नो दस ज्यार पार तेरर चाउदर यहां पर आराए फ्रेंस तो इसमें ही ज्याइन करना है यह देखे एक सिंगल क्रोशिया इसमें ज्याइन कर लें अब इसको करेंगे अपने साइड यह देखे अपने साइड करेंगे फिर इसके बाद पूरे चैन में एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे ज्याओंगे यह अपने में आरा है देंगे अभड आजर करेंगे अपने साइड करेंगे यह जेदेए और यह दोयां पाषो जाएंगे जाएंगे एक पूरे नहीं अपने में करेंगे बाद। यह देखिए। फ्रेंज से हापर हो गया 13 सिंगल क्रोशिय बना लिए और यहां पर फर्ष्ट में पहले से ही बनाये हैं। तो चवदा हो गया तो इसके बीज में बनाएंगे एक स्लिप इस्टीच एक स्लिप इस्टीच हो गया फ्रेंट्स पिर इसके बाद दिखें वापस से बनाएंगे सिंगल क्रोशिया यह देखें यहां पर हमने सिंगल क्रोशिय बनाकर रेडिक कर लिया अब इसके बाद कि यह वाले क्लेर का इसमें जोईन करना है यहां पर भी क्या करना है यह वाला जो अ है पुण्ना को और इस कुन्ने को देखें आफे एक सिंगल क्रोश्य यहां पर देखे तर्ण समय नौ बनाए था यहां पर बनाए तो दस हो गया गया अब वापस से देखे यहां-पर यहां पर जैसे हमने यहां पर चटर सिंगल क्रोश्य बनाया है कर दो कर दो कि पिल दू़ कर दो दो कि एंगि सही आड़र को चुछ कि प्राइब। कि यह देखिए प्रेंट्स यह पूरे में जोइन करने के बाद अब लाश्ट में कैसे जोइन करना करना है यहां पर देखिए हमने 9 सिंगल क्रोशिया बना लिया है अब इसके बाद देखिए फ्रेंट्स यहां पर भी 9 सिंगल क्रोशिया होना चाहिए और इसको मिलाकर 10 तो यहां से देखिए गिनेंगे एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस तो यहां से जोइन कर लेंगे टोटल 10 हो जाएगा फ्रेंट्स यहां से लिंग की सब में देखिए यहां पर हमने 9 सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद और फिर इसके बाद देखिए यहां से जोइन करेंगे तो 10 हो जाएगा तो 10-10 आना चाहिए सब में 10 आना चाहिए करेंगे का जाएगा कर दुछ आना देंगे क्लाएगा है को अ कालएगा है झाल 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 इसके बार अब किनारे पर बनाएंगे जैसे हमने यहाँ पर सिंगल क्रोशिय बना लिए फ्रेंड्स पूरे किनारे किनारे पर बनाना है यह दिखिए फ्रेंड्स अब पूरे चैन में यह दिखिए एक चैन में एक सिंगल क्रोशिय फिर वापस से एक चैन में एक सिंगल क्रोशिय यह दिखिए फ्रेंड्स ऐसे ही एक एक चैन में एक सिंगल क्रोशिय बनाते हुए यह राउंड भी कंप्लीट कर लेना है फ्रेंड्स यह दिखिए फ्रेंड्स यहां तक कंप्लीट करने के बाद अब क्या करना है यह बीच में इसके बीच में बनाएंगे एक सिंगल क्रोशिय फिर इसके बाद देखिए सेम बनाना है ऐसे पूरे में बनाते हुए यह राउंड भी कंप्लीट कर लेना है यह देखिए फ्रेंड्स यह पूरे में जॉइंट करके यह सिंगल क्रोशिय बनाकर रेडी कर लिए हैं अब लास्ट में क्या करना है फ्रेंड्स यहां पर देखिए अब लास्ट में क्या करना है यहां पर देखिए एक स्लिप इस्टिच बनाएंगे अब फिर इसके बाद यहां पर बनाएंगे यह देखिए कट कर देना है धागे की यह देखिए प्रेंट्स अब यहां पर देखिए फ्रेंड्स यहां पर अपने पसंद का पॉम फॉम बनाकर बगा चोटा साइड जो भी है उससाब से एक कलर या दो कलर तीन कलर जो भी कलर लगाना चाहती है आप लगा सकती है तो यहां पर हम देखिए तीन कलर लिए हैं यह एक कलर का तीन बना लि झाल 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 वीडियो पसंद आजाएं तो प्लीज एक लाइक करके जरूर नुश्ले को बहाएं तांक यू झाल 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 झाल